Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए अनदर वीडियो है जो Fruit Plant पर ही है और आज मैं जो Nagpuri Orange होता है उसको गमले में कैसे ग्रो किया जाता है और कितना बेटर उसका फिर रिजल्ट मिलता है वो सब भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आज इसे गमले में कैसे लगाते हैं, बिल्कुल आप Nagpuri Orange जो है गमले में ग्रो कर सकते हैं, बेस्ट आपको रिजल्ट मिलेगा, बहुत आसानी से ग्रो भी हो जाता है। तो कैसे सॉइल प्रिपरेशन की जाती है, किस तरीके से, सारा कुछ मैं इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थोड़ा सा ही टाइमिंग बारिश हो गई है तो काफ़ी अच्छा है और मार्च का महीना ही है जब आप ये प्लांट लगा सकते हैं, उसके बाद आपको बारिश तक इंतजार करना पड़ेगा। तो आपने Fruit Plant लगाने हैं तो आप ग्रो कर सकते हैं इस समय।
फ्रेंड्स, जो हम पॉट का सिलेक्शन करें वो थोड़ा सा अच्छा करें, हाइट अच्छी हो। नागपुरी संतरे का जो मैं पौधा जो लगा रही हूँ, तो मैं एक पॉट देखिए आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके का पॉट होना चाहिए। हालांकि मैं बहुत सारे वीडियोस में स्पेशल इस तरीके के वीडियोस भी मैंने बनाए हैं, तो जिनमें एक या दो छेद नहीं, इस तरीके के जिनमें बहुत सारे छेद होते हैं उनको आप सिलेक्शन करें। यानी कि आपने अगर देखिए, जैसे कि मैं यहाँ बकेट्स में ग्रो करती हूँ और Nagpuri Orange के लिए मैंने ये बक-, बकेट ही लिए, मेरे पास पुरानी जो थी, तो आप इन इस तरीके के बकेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्रो बैग में लगा सकते हैं। तो होल बहुत अच्छे से होने चाहिए। अगर होल अच्छे से होंगे तब आपके यहाँ पर पानी का जो रुकने की प्रॉब्लम जो अक्सर पॉट्स में होती है वो नहीं होगी। और साथ ही साथ जैसे कि ठिकरी की जो ये होती है, इस तरीके के पत्थर होते हैं, इनके टुकड़े कर करके आप इनकी एक लेयर इसके अंदर अगर लगा देंगे तो ना तो आपका रूट बाउंड की जल्दी से प्रॉब्लम आएगी और ना ही आपका जो कूलिंग का काम करते हैं। ये एक देखिए, मैं अगर कहूँ तो मैं ऐसा नहीं कहती कि आप इस काम को करेंगे तो ये है कि मुझे इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले एक्चुअल में। मैं अगर ये कहूँ कि मेरे पास जो 50 Fruit Plant का कलेक्शन जो होने वाला है, उसका जब मैंने देखा स्टार्टिंग में, हालांकि मैं ठिकरी सिर्फ जैसे कि हम होल बंद करने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन मैं अब क्या करती हूँ, जितनी मेरे पास होती है मैं इस तरीके के दिए हो गए उन सबको टुकड़े कर करके रख लेती हूँ। एक लेयर अच्छे से 1 इंच की लेयर मैं इसका इस्तेमाल करती हूँ। मुझे ना क्या लगता है कि रूट जो बाउंड होने की प्रॉब्लम नहीं होती है और सबसे बड़ा काम कि गमले में कभी पानी ही नहीं रुकता है। तो इस इंपॉर्टेंट काम को आप ज़रूर करिए। तो देखिए सॉइल प्रिपरेशन कैसे करना है, इसका किस तरीके की मिट्टी लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए आप जो देखिए मोस्टली जितने भी Fruit Plant होते हैं सबका सेम ही होता है, इतना कुछ ज़्यादा अंतर नहीं होता है। बस सबसे फर्स्ट थिंग है कि चीज़ होती है, आप जो भी पॉट ले रहे हैं उसका ड्रेनेज अच्छा रखें, सॉइल वेल ड्रेन होनी चाहिए, फिर आपको कोई प्रॉब्लम आपके प्लांट को नहीं आएगी, अच्छे से सर्वाइव करेंगे। जनरली मैंने देखा है कि जो प्लांट्स ख़राब हो जाते हैं वो मिट्टी पर बहुत कुछ, अ, डिपेंड करता है कि मिट्टी स्टार्टिंग में मैंने भी देखिए गार्डनिंग की है, जब मैं सब्जियां वगैरह स्टार्टिंग की थी मैंने तब तो मैंने देखा कि रिजल्ट्स अच्छे नहीं आते उस मिट्टी में अगर आपकी मिट्टी अच्छी नहीं होगी। लेकिन जब धीरे-धीरे मेरे एक्सपीरियंस के आधार पर मैंने जब अपना काम करना शुरू किया तो मुझे काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिले। देखिए जो ये मिट्टी मैंने ली है एक्चुअल में अभी मैंने तीन, अ, पाँच छः पौधे रिसेंटली मंगाए थे, तो मोस्टली तो मैंने कोकोपीट में का इस्तेमाल किया है उनके अंदर। तो जो मैं कोकोपीट भी लेती हूँ तो 50% कोकोपीट ही लेती हूँ और थोड़ी बहुत मिट्टी अगर मेरे पास कुछ होती है तो वो उसमें ऐड कर देती हूँ। आप 100% कोकोपीट के अंदर गार्डनिंग कर सकते हैं, Fruit Plant बहुत अच्छे से चलते हैं।
लेकिन आपको इसमें जो है, जैसे 50 परसेंट आप कोई भी गार्डन सॉइल ले रहे हैं, आप कोई भी गार्डन जहाँ पे भी आप रहते हैं, अगर खेत की मिट्टी है तो बहुत ही अच्छी बात है। उसके बाद ट्वेंटी परसेंट जो है, अगर आप सेंट का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि ये सेंट होती है, इसके इस्तेमाल से आपको बेटर रिजल्ट मिलते हैं। हमारी सॉइल बहुत अच्छी हो जाती है वेल ड्रेन। ये देखिए, बहुत सारे लोग कई बार पूछते हैं कहाँ मिलते हैं। देखिए, जहाँ भी आपके यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा होगा वहाँ से आप ले आइए, आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। ये कोई बहुत कॉस्टली चीज़ नहीं है, बहुत आसानी से मिल जाती है। और दूसरा सबसे इस तरीके से अगर आप इसका रखते हैं, फिफ्टी परसेंट आपने अपनी गार्डन सॉइल ली है, ट्वेंटी परसेंट का रेशो आपको अपनी इसका रखना है और थर्टी परसेंट पे हम फर्टिलाइज़र लेंगे। फर्टिलाइज़र में देखिए, जैसे कि पॉट के साइज़ को आप देख लीजिए कि किस तरीके का है। हमने गोबर की खाद ली है, यानी कि जो गोबर की खाद आप जब भी लें पूरी तरह से जो है फुली डिकम्पोज होनी चाहिए, कच्ची खाद बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आप इसकी जगह अगर आपके पास गोबर की खाद नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं। थोड़ी सी अगर आपके पास सूखे पत्तों की खाद है तो वो भी इसके अंदर मिला सकते हैं। और दूसरी चीज़ है सीवीड। देखिए, जब भी आप इसमें सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, फंगिसाइड का भी काम करता है, पेस्ट कंट्रोल का भी, तो इसका इस्तेमाल भी करें। एक से डेढ़ चम्मच का इस्तेमाल करिए, ज़्यादा इस्तेमाल नहीं की जाती है। और दूसरा नीम खली का इस्तेमाल आप ज़रूर कीजिए। देखिए, नीम खली की इंपॉर्टेंस आपको जब मालूम होगी जब आप बड़े लेवल पर जब गार्डनिंग करने लग जाते हैं, क्योंकि मिट्टी में निमेटोड्स की प्रॉब्लम बहुत जल्दी होने लगती है। क्योंकि जब देखिए इस बारे में कभी फिर से मैं डिटेल में बताऊँगी, तो इसलिए नीम खली का इस्तेमाल आप ज़रूर कीजिए। इससे निमेटोड्स की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाती है, साथ ही साथ फर्टिलाइज़र भी हमारा काम करता है। और इसमें एक दो पीसेस जो है आप चौक के भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या जो एग होते हैं, एग शेल होते हैं, उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उन्हें क्रश करके आप मिट्टी में मिला दीजिए। जिस समय अपने प्लांट्स को आप लगा रहे हैं उसी समय इसका इस्तेमाल करिए। देखिए फ्रेंड्स, मैं प्लांट आपको लगाना तो ज़रूर इसमें मैंने लगा दिया था। एक्चुअल में बारिश ज़्यादा हुई थी तो मुझे जल्दी जल्दी पौधों को लगाना पड़ा, बहुत बारिश हो गई तो प्लांट ख़राब होने का भी डर था। तो ये देखिए इस तरीके की मैंने जो है, ये मेरा प्लांट थोड़ा छोटा भी था तो मैंने इसके लिए थोड़ी छोटी बकेट का यूज़ किया, वरना जनरली मैं इसी तरीके की बड़ी बकेट यूज़ करती हूँ। बट वही होता है ना, इतने सारे पौधे जब हो जाते हैं तो एक एट ए टाइम हमारे पास नहीं होते हैं। दूसरा सबसे बड़ी बात, जब भी आप कोई नर्सरी से पौधा लेकर आ रहे हैं, मैं देखिए मैंने शेयर भी किया था जब इसकी अनबॉक्सिंग की थी, तो उस समय जो है ये नागपुरी संतरा है, इसको जब मैंने आपको दिखाया था तो पाँच से छः दिन तक मैंने इसे सेमी शेड में, मतलब सेमी शेड नहीं, मतलब जैसे कि मेरे Fruit Plants हैं उनके साथ में इनको रख दिया था। कभी भी कोई भी पौधा आप खरीद कर लेकर आएँ, तुरंत उसे लगाने की गलती कभी ना करें। देखिए जैसे कि ये कलकत्ता से आए थे, तो अब ये पौधे वहाँ से चल के आए, वहाँ का एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग है और दिल्ली का एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग है। पाँच से छः दिन अपने पौधों के साथ रहने दीजिए और फिर उन्हें आप लगाइए तो आपको ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिलेगा। देखिए मैंने जो है सॉइल प्रिपरेशन जब भी एक्चुअल में मैं लगा कोई भी प्लांट्स अपने ग्रो करती हूँ तो मैं एक साथ मिट्टी रेडी कर देती हूँ। और मैंने ये आपको बताया है कि किस तरीके की मिट्टी लेनी है। और देखिए जो इसमें मैंने मिट्टी का इस्तेमाल किया है वो मेरी जो कचरे से मिट्टी तैयार होती है वो है।
ये वाली मिट्टी। मतलब कि मैं जो अपने सूखे पत्ते मैं अक्सर वीडियो में शेयर करती हूँ, जो सूखे पत्ते होते हैं, टेरेस का कचरा होता है, एक से डेढ़, एक साल में वो मेरा पूरी तरह से डिकम्पोज हो जाता है। उसके बाद जो भी मिट्टी मेरी रेडी होती है, मोस्टली आजकल मैं उसी पर गार्डनिंग करती हूँ। तो ये मेरी मिट्टी वही है। जैसे भी आपको सॉइल प्रिपरेशन अच्छा लगे, काफ़ी सारे वीडियोज़ मैंने अपने चैनल पर शेयर किए हैं Fruit Plant के लिए कौन सी सॉइल ले। तो देखिए ये तो एयर लेयरिंग से रेडी मेरा प्लांट है, तो इसका तो कोई इतना झंझट नहीं है कि मिट्टी के ऊपर कितना पार्ट रखना है नीचे नहीं। अगर आपका जो ये एयर लेयरिंग वाला है, अगर कोई प्लांट ऐसा है जिसमें आपका ग्राफ्टिंग हो रही है तो ग्राफ्टिंग एरिया को मिट्टी से आपको ऊपर रखना है। हमेशा जब भी पूरी मिट्टी में, जैसे कि हमारी मिट्टी हम जब तैयार करते हैं तो उसमें सारा ही मिक्स करके आप इसके अंदर बकेट के अंदर ठिकरी की लेयर लगाइए अच्छे से, उसके बाद जो है इस प्लांट को आप लगाइए। हमेशा जब भी हम ज़मीन में लगा रहे हैं तो देखिए जैसे कि एक होल कर देते हैं आप, एक गड्ढा, इसमें भी मैं इसी तरीके से पॉट में भी लगाया जाता है कि एक गड्ढा कर दीजिए, बाद जो है अपने पौधे को इसके अंदर लगा दीजिए। देखिए जब भी आप प्लांट अपना कोई भी प्लांट को आप लगा रहे हैं तो एक चीज़ का इम्पोर्टेंट ध्यान रखें कि उसकी मिट्टी कैसी है। अगर रेड सॉइल आई है तो उसे प्लीज़ रिमूव कर दें, क्योंकि प्लांट आगे कुछ दिन तो ठीक रहेगा बट वो सर्वाइव नहीं करेगा। तो इसलिए अगर रेड सॉइल है तो प्लीज़ उसे ऐसा गलती ना करें कि बस उसको रेड सॉइल में है और उसे खींच ताना करके उसको आपने निकाल दिया, बहुत पौधा ख़राब हो जाएगा, पौधे के डेड होने के बहुत बड़े चांसेस होते हैं। यानी गलती हम ये करते हैं। तो इसलिए आपको देखिए क्या करना है, अपने पौधे को पेशेंसली लीजिए, उसे पानी में थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए आप। जब तक आप अपनी और मिट्टी की तैयारी करेंगे, सब कुछ करेंगे, तब तक उसका रूट बाउंड निकल चुकेगा। अगर मिट्टी थोड़ी है, सैंडी सॉइल है या थोड़ी सी उसमें अगर चिकनी मिट्टी भी आई है तो आप उसको लगा दीजिए। ज़्यादा चिकनी मिट्टी लग रही तो थोड़ी देर उसे भी पानी में छोड़ दीजिए, अपने आप वो निकल जाएगी। आपको कुछ भी नहीं करना है। ये एक काम आप करिए। आपको लग रहा है कि जब आप उसकी रूट को, अगर आपको देखिए पौधे में रूट सबको अगर ब्लैक कलर की नज़र आ रही है तो थोड़ा सा फंगिसाइड भी आप डाल सकते हैं। उसके बाद आप अपने पौधे को बिल्कुल सेंटर में आप इसको लगाइए। और देखिए गमले को कभी भी पूरा फिलअप नहीं करें, यानी कि ये नहीं कि पूरा भर भर के गमले को मिट्टी में लगा दें, क्योंकि बाद में हम जो Fruit Plant हम लगाते हैं कई सालों तक इस मिट्टी में चलते हैं और उसमें जब हम फर्टिलाइज़र ऐड करते हैं तो जो हमारा अगर ग्राफ्टिंग एरिया फिर वो ढकने लग जाता है। देखिए ये मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पर कह रही हूँ कि मेरे से भी कुछ गलतियाँ स्टार्टिंग में हुई है। तो इसको इतना ही आप भरिए, थोड़ा खाली रखिए आप। और दूसरे देखिए, और आप देखिए घबराइए नहीं, इसमें जो अब फ्लावरिंग आ रही थी या ये छोटे फ्रूट आ रहे थे ये गिर जाएंगे, क्योंकि देखिए इस समय जो क्या होता है, जब हम किसी नए पौधे को लाकर लगाते हैं तो वो अपनी रूट को, जड़ों को मजबूत बनाता है। उसके बाद इसमें फ्लावरिंग फ्रूटिंग आप लीजिए। और दूसरा, टेरेस पर गार्डनिंग कर रहे हैं, हमेशा बोलती हूँ आपको मैं एक दिन अपने प्लांट्स बिल्कुल शेयर करूँगी और उसमें स्पेशली इस चीज़ को मैं दिखाऊंगी कि मैं स्टिक हमेशा लगाती हूँ।
ये इम्पोर्टेंट है। टेरेस गार्डनिंग में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये छोटी छोटी सी चीज़ें ही होती है। देखिए वीडियोस में मैंने बहुत सारे वीडियोस में प्लांट्स लगाना आपके साथ हर शेयर किया है। तो इस तरीके की स्टिक जब हम लगाते हैं, आपको लग रहा होगा कि ये कोई छोटी सी बात है। मैं अगर उस दिन, मैं सच बताऊँ, अगर मैं इन प्लांट्स को जब लगा के गई थी इतनी ज़्यादा, उसके बाद इतनी बारिश हो गई थी तो लेकिन मैं हाथों हाथ सपोर्टिंग सिस्टम लगा गई थी। अगर मैं नहीं लगा के जाती, मेरा एक भी प्लांट नहीं बचता। देखिए इतने सारे प्लांट हैं तो आ, मैं इन्हें शेडेड एरिया नहीं प्रोवाइड करा सकती कि मैंने लगाया और छाया में कर दूँ, तो ये सब पॉसिबिलिटी नहीं हो पाती। तो ये छोटी छोटी चीज़ें इन्हें आपका ध्यान रखना है। जब तक आपका प्लांट बहुत हेल्थी है, एक से डेढ़ साल का नहीं हो जाता, आपको ये काम करना है। और देखिए जो हम बांधते हैं ना रस्सी, उसे भी आपको क्या करना है, आपको धागा नहीं बांधना है। अगर आप धागा बांधेंगे तो वो क्या होता है, इसके जो पार्ट होता है उसको डैमेज कर देता है। आपको एक सूतली आती है इस तरीके की, उसका इस्तेमाल करना है और इसे बिल्कुल लूज़ बांधना है। देखिए जैसे कि ये लूज़ है, टाइट नहीं है बिल्कुल भी, इस तरीके से बांधना है। प्लांट को नुकसान नहीं होना चाहिए कि अगर प्लांट थोड़ा हिलता डुलता भी है तो प्लांट को कोई नुकसान ना हो। पौधा लगाने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट काम, पौधा ख़राब हो जाता है। हम इसे एक तो जब लेकर आए तो तभी इसको पाँच छः दिन तो थोड़ा आराम करने दें, रेस्ट करने दें। उसके बाद जब पौधा लग गया हमारा, उसके बाद एक एप्सम सॉल्ट की वाटरिंग आप कर दीजिए। एक लीटर पानी लीजिए आप, उसके अंदर आधा चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा आप रख सकते हैं इसकी एप्सम सॉल्ट की, और पानी में इसे डिज़ोल्व कीजिए। बहुत आसानी से पानी में डिज़ोल्व हो जाता है। उसके बाद एक वाटरिंग इसकी कर दीजिए, पौधा आपका बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। उसकी करने के बाद जब भी आप कोई भी वाटरिंग कर रहे हैं तो डीप वाटरिंग करें। आपने एक मतलब मान के चलिए एक लीटर में इसका इस्तेमाल करके डाल दिया, उसके बाद आप और एक्स्ट्रा पानी डाल दीजिए। जब ड्रेनेज होल से पानी बाहर आ जाए तब आप समझिए कि आपका, आपकी वाटरिंग कंप्लीट हो गई है। जब बाद में आपको ऐसा लगे कि हाँ पानी की ज़रूरत महसूस हो रही है, लगाने के बाद देखिए, हालांकि डिपेंड करता है कि हमारा टेम्परेचर किस अकॉर्डिंग चल रहा है। तो जैसे अभी तो मौसम काफ़ी वैसा हो रहा है बारिश वाला, तो काफ़ी दिनों तक इसे ज़रूरत नहीं है, तो पानी आप प्लीज़ ओवर वाटरिंग ना करें, बार बार इसे पानी ना दें। और हाँ, फर्टिलाइज़र के बारे में बहुत सारे लोग पूछते हैं, तो फर्टिलाइज़र भी आपको अब इसे दो महीने तक कुछ नहीं देना है। आप इसे मस्त रहने दीजिए, इंजॉय करने दीजिए अपने प्लांट्स के साथ में। पाँच से छः दिन सेमी शेड में रखिए, उसके बाद इन अपने पूरे जो पौधे आपके लगे हुए हैं उनके साथ इसे लगाइए और इसे इंजॉय करने दीजिए। और आपके यहाँ बहुत अच्छे से जो है ऑरेंजेस लगेंगे, बहुत अच्छे से ये लग जाते हैं। मेरे पास एक और ऑरेंज का प्लांट है, मैं वीडियो भी आपके साथ काफ़ी सारी शेयर करती हूँ उसके। तो ये प्लांट भी मैंने एक ख़रीद लिया ऐसे ही कि चलिए एक और <laughs> प्लांट खरीद लें। किन्नू, माल्टा सारे प्लांट्स मेरे पास हैं, तो मैं आपका भी अपडेट में आपके साथ शेयर करूँगी। तो नागपुरी संतरे का पौधा है वो भी गमले में बहुत आसानी से लग जाता है। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.